नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं SanawalEduTech यूट्यूब चैनल। सबसे बड़ी अपडेट दोस्तों, शेखावाटी यूनिवर्सिटी रिजल्ट को लेकर बहुत बड़ी अपडेट आई है। यूजी और पीजी साथ साथ बीएड का जो रिजल्ट है कब तक जारी होने वाला है, तो ये बात करते हैं जो शेखावाटी यूनिवर्सिटी ने अभी अभी एक नोटिस जारी किया है उसके बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये है आपके सामने दोस्तों, अभी अभी शेखावाटी यूनिवर्सिटी ने नोटिस जारी किया गया है दो आठ दो हज़ार तेईस, यानी कि आज का ही नोटिस जारी है। पुनर्मूल्यांकन की अंतिम तिथि में अभिवृद्धि कर दी गई है। जो भी यहाँ पे स्नातक कला के हैं, विज्ञान के, वाणिज्य, यानी कि यूजी के जितने भी छात्र हैं, चाहे आर्ट्स के हो, चाहे कॉमर्स के हो, चाहे साइंस के हो, सभी के सभी के जो पुनर्मूल्यांकन के जो रिवलेशन फॉर्म उसकी अंतिम तिथि बढ़ा दी गई। साथ साथ बीबी और बीसीए के भी समस्त विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि पुनर्मूल्यांकन के संबंध में जारी पूर्व कार्यालय आदेश यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठारह सात दो हज़ार तेईस में उल्लेखित ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ाकर दो आठ दो हज़ार तेईस बुधवार को बढ़ाकर अब कर दी गई यहाँ पे सात तारीख, यानी कि सात तारीख तक आप अपने रिवलेशन फॉर्म लगा सकते हैं। अब डाउट है कि छात्र पूछ रहे हैं सर रिवलेशन फॉर्म लगाए या दोबारा से रिजल्ट जारी होगा। जी हाँ, रिवलेशन फॉर्म आप यदि लगाएंगे, रिवलेशन फॉर्म आदि आप लगाओगे तभी आप लोगों के जो रिजल्ट है वो दोबारा से जारी किए जाएंगे, यानी कि आपकी दोबारा से कॉपियाँ चेक हो गई यदि आपके रिवलेशन में नंबर बढ़ते हो। ये देख रही है शेखावाटी यूनिवर्सिटी, ठीक है। तो सभी छात्रों से अनुरोध है रिवलेशन फॉर्म अवश्य लगाए ताकि उससे ही पता चलेगा कि आपकी कॉपियाँ है गलत चेक हुई या सही चेक हुई है। तो सभी छात्रों का अनुरोध है कि रिवलेशन फॉर्म जरूर लगाए। सात तारीख लास्ट डेट है, डेट बढ़ चुकी है, इसके बाद में डेट बढ़ना मुश्किल है। जिन कक्षाओं के परिणाम अभी आने शेष है, यानी कि जो पीजी के रिजल्ट अभी आने शेष है, साथ साथ बीएड के रिजल्ट भी दोस्तों अभी आने शेष है, तो उन विद्यार्थियों के परीक्षा परिणाम घोषित होने से अगले पंद्रह दिवस के ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। यानी कि रिजल्ट आने के बाद में वो भी पंद्रह दिन बा-, पंद्रह दिन बाद में रिवलेशन फॉर्म लगा सकते हैं। वेबसाइट पर लिंक है वो जल्द अपलोड की जाएगी जैसे आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा। नोट में दे रखा है, विद्यार्थी अंतिम तिथि की प्रतीक्षा न कर समय रहते हुए आवेदन करें, पुनर्मूल्यांकन तिथि में अभिवृद्धि नहीं की जाएगी। यानी कि सात तारीख से पहले पहले आपको रिवलेशन फॉर्म भरना होगा, या चाहे चार को, पाँच को, छः तक आप लगा देना। लास्ट तिथि का वेट आपको बिल्कुल नहीं करना है। यूजी के, बीसीए, बीबीए के कंप्लीट छात्रों को रिवलेशन फॉर्म लगाना है। पीजी का जो रिजल्ट जारी होगा उसके पंद्रह दिन बाद में लगाना है, और बीएड का जो रिजल्ट जारी होगा उसके पंद्रह दिन बाद में आप रिवलेशन फॉर्म लगा सकते हैं। अब बात आती है कि यहाँ पे जो यूजी वालों के दो, दोस्तों रिवलेशन फॉर्म लगाएंगे तब आप लोगों के रिजल्ट दोबारा जारी होंगे। पीजी वालों के रिजल्ट है, डिप्लोमा के रिजल्ट आ चुके हैं, दो तीन दिन के अंदर M M S C M com के भी कुछ रिजल्ट आने वाले हैं, यानी कि इसी सप्ताह के अंदर आपके M M S C M com के रिजल्ट आने वाले हैं। बीएड की बात करें दोस्तों, बीएड के भी लेसन होने बाकी, तो बताया जा रहा है कि बीएड के जो लेसन है जल्द स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि लगभग पंद्रह से बीस तारीख के मध्य बीएड के लेसन भी स्टार्ट होने वाले हैं। तैयारी अन-, तैयारी कर लीजिए क्योंकि आपके लेसन स्टार्ट होंगे, उसके बाद में आपका रिजल्ट है जारी किया जाएगा। ठीक है, रिजल्ट में अभी देरी होगी क्योंकि अभी लेसन स्टार्ट होंगे, उसके बाद में आप लोगों के रिजल्ट जारी किए जाएंगे बीएड के। तो शेखावाटी यूनिवर्सिटी की जो भी महत्वपूर्ण अपडेट आएगी सबसे पहले आपको अपडेट किया जाएगा और रिजल्ट आप चेक करते रहना समय समय पर, जिसका भी अपडेट हो गया है। Thank you.